Hey, hello everyone. I welcome you to ArchGenesis. This is a third video regarding the architecture series, Indian architecture. Uh, काफ़ी दिन हो गए हैं, सो आई लाइक कि काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी हम लोगों को भी। हमारा जो ऑफिस हमने सेटअप किया था तो उसको भी हमें थोड़ा क्लोज डाउन करना पड़ा due to some Covid situations and the lockdown in Delhi. Again I have to shift it from Delhi to Ghaziabad with my parents, क्योंकि यहाँ पर भी दिल्ली की हालत थोड़ी ख़राब है। And I will suggest you, आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि थोड़ा ध्यान रखो अपना, अपनी फैमिली का ध्यान रखो। The condition is really worse than what we see on the news channel. हमें देखकर लगता है ना कि न्यूज़ चैनल में बहुत नेगेटिविटी है, यकीन मानो कि रियलिटी उससे भी ज़्यादा ख़राब है। तो अगर बस अपना है, and the peak is going to be of second wave is going to be maybe fifteen to twenty में। देखो हर चीज़ के एक अगर जो हमारी हिस्ट्री है उसी से ये पता चलता है कि जो नॉर्मली कोई वेव्स आती है इस तरह से आती है किसी भी जो वायरस की है। तो जो पहली वेव निकल चुकी है, जो सेकंड वेव जो सबसे गंदी वाली वेव होती है, दिस सेकंड वेव, और जितनी जल्दी आई है ना उतनी तेज़ी से जाएगी भी, यही बात सच्चाई है। But for this you have to wait for next fifteen days. पंद्रह मई बीस मई तक का ध्यान रखना, उसके बाद आप देखना ऑटोमेटिकली इंडियन जो हेल्थ स्ट्रक्चर है वो सिस्टम ठीक हो जाएगा। ऑक्सीजन की जो प्रॉब्लम आ रही है और जो वैक्सीनेशन है, गवर्नमेंट काफ़ी फोकस होकर काम कर रही है फिलहाल के लिए। So after fifteen of May the peak will, we will achieve the peak, और उसके बाद से एकदम डिक्रीज हो जाएगा। बट टिल ना फिर टिल फिफ्टीन में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है अपना। तो अपने आप को मास्क पहनकर घर से बाहर जितना हो सके अवॉइड करो कि ना निकलना हो, लेकिन अगर निकलना पड़ता है तो प्लीज़ मेक श्योर कि आपके जो गियर्स हैं, लाइक जो मास्क है, सैनिटाइज़र है, ग्लव्स हैं, वो पहन के जाओ। खैर, तो अभी तक हम लोग इस पूरे सेशन की दो वीडियो डिस्कस कर चुके थे। पहली वीडियो थी इंडस वैली Civilization की, दूसरी मैंने अलग से ली थी आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड, जो वैदिक कल्चर से रिलेटेड है, लाइक अर्ली वैदिक और लेटर वैदिक। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको ज़रूर देख लें, क्योंकि अगर आपने वो नहीं देखी है तो उससे पहले आपको समझ में नहीं आएगा आज का जो डिस्कशन है। क्योंकि देखो, जो पहला आता है इंडस वैली Civilization आईवीसी, उसके बाद आता है वैदिक। Architecture वाले students को ये वाला कल सिखाया नहीं जाता है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा कुछ हमें एविडेंसेस मिलते नहीं है, कुछ ऐसा आर्किटेक्चरली कुछ खास नहीं हुआ था। उसके बाद सीधे लोग स्विच कर जाते हैं मौर्य, जो आज हमारा टॉपिक है Mauryan Architecture का। तो आपने ये वाली वीडियो जरूर देख लेना, उसी के बाद यहाँ पर स्विच करना, ठीक है। तो अभी एक बार हल्का सा देख लेते हैं कि Architecture हमने देखा था क्या इसका मतलब क्या है। उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि architecture there are so many different things which there are so many factors which actually affect the architecture. फिर हमने देखा था कि difference between sculpture and the architecture. फिर हमने एक थोड़ा क्लासिफिकेशन देखा था कि हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं। हड़प्पन पढ़ेंगे, देन टुडे जो डिस्कशन आज मौर्यन है, फिर पोस्ट मौर्यन, गुप्ता, संगम, देन फिर मेडाइवल और मॉडर्न के बारे में बात करेंगे। काफ़ी टाइम लगेगा इसको आने में, लेकिन we will complete we will definitely complete this session. So जो हड़प्पन Civilization के बारे में मैंने बात की थी, उसके बाद फिर हम लोगों ने वहाँ की जो सील्स हैं, ये सब चीज़, स्कल्पचर, लोस्ट वैक्स टेक्निक, ये सारे के साथ डिस्कस कर चुका हूँ पुराने वीडियोस में, तो आप जाकर देख लें, town planning and all this thing. Now come to the today's topic, that is Mauryan art and architecture.
तो देखते हैं, देखो क्या है कि no significant architectural remains has been found between the Harappan and the Mauryan. तो आप देखेंगे इंडस वैली Civilization, और उसके बाद आता है वैदिक कल्चर, और उसके बाद आता है मौर्यंस। तो यहाँ पर ये चीज़ बताई गई है कि हड़प्पा के बाद या फिर आईवीसी के बाद हमें सीधे डायरेक्टली एविडेंसेस मिलते हैं मौर्यंस के। So no significant architectural remains has been found between the Harappans and the Mauryans. अब इसके पीछे रीजन क्या हो सकता है? रीजन ये हो सकता है कि क्योंकि ये भी अर्बनाइजेशन था और ये भी इस सेकेंड अर्बनाइजेशन। तो जब अर्बनाइजेशन होती है तो अर्बनाइजेशन के अंदर the good architecture has been practices. गांव के अंदर क्या होगा, they will using the wood and all this thing, and with the due course of time सब खराब हो जाता है। तो शायद ये भी रीज़न हो सकता है, और शायद ये भी कि बैकवर्ड जो टेक जो टेंडेंसी रही है, जो नॉलेज इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी जो होनी चाहिए थी, ठीक है। सो अगर हम देखें टाइमलाइन देखें सिक्स सेंचुरी बीसी के अंदर, सिक्स सेंचुरी बीसी के अंदर हम लोग देखते हैं तो न्यू सोशियो रिलीजियस मूवमेंट्स देखने को मिलते हैं यहाँ पर। आ, क्यों नहीं, क्यों मिलती हैं? क्योंकि इंडस वैली जो हड़प्पन Civilization, जो वैदिक कल्चर है, वैदिक कल्चर के अंदर दो पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है, एक तो अर्ली वैदिक है, एक लेटर वैदिक है। लेटर वैदिक पीरियड के अंदर there was so many social evils was there, for example caste system, varna system, parda pratha और ये सब चीज़, the ignorance of the womens और the condition of the women was degraded. तो जब भी कोई प्रॉब्लम आती है ये सब चीज़ें, तो लाइक तो उसी के साथ हम देखते हैं कुछ ना कुछ मूवमेंट स्टार्ट हो जाते हैं। और ये बेसिक फॉर्मूलाज हैं हिस्ट्री के, अगर आप कहीं पर देखेंगे ये सब चीज़ें होती हैं। फॉर एग्जांपल आपको याद होगा 2011 के आसपास काफ़ी करप्शंस के chances, two G three G Colgate scam, तो वहाँ पर ये होगा कि आपने देखा होगा India against corruption movement start होता है, ठीक है। अगर हम इसको थोड़ा पीछे से लेकर जाते हैं तो East India Company came to India, they starting exploiting Indians, पूरा का पूरा सिस्टम खराब कर दिया। तो वहाँ पर हम देखें socio economic religious movement start हो जाते हैं, जैसे बंगा भाषिका प्रकाशिका सभा हुआ करती थी पहले, राजा राममोहन रॉय के द्वारा सबसे पहले बनाई गई थी। उसके बाद भी देखते हैं Zamindari association, land holder society, British Indian association, उसकी जो अल्टीमेटली निकल कर आती है आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस। तो ये क्या मूवमेंट स्टार्ट हो जाते हैं, कोई भी चीज़ गलत होती है सो अगेंस्ट दैट थिंग कुछ नई चीज़ें स्टार्ट हो जाती हैं। तो जो वैदिक कल्चर था, specifically later Vedic period, it was it was very against for the egalitarian society. तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि the new socio religious movement started. और साथ साथ क्या होता है, इसी के साथ साथ मौर्यन स्टेबलाइज देयर पावर। चंद्रगुप्त मौर्य का नाम सुना होगा, चाणक्य, विष्णुगुप्त और चाणक्य, विष्णुगुप्त और कौटिल्य, इन तीनों का ही सेम नाम एक ही रहा है।
तो with the help of the Chanakya और नंदास को ख़त्म कर दिया जाता है and they destabilize the Mauryan dynasty. तो फोर्थ सेंचुरी बीसी के आसपास की बात है। यहाँ पर हम लोग देखेंगे मौर्यस के आते हैं तो फिर बिंबिसारा एंड देन अशोका। तो अशोका के बारे में बात करेंगे तो he was a most famous ruler during the Mauryan time period, हर थर्ड सेंचुरी बीसी के आसपास की बात है। यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि during that time development of the distinct sculpture and architecture style, और यहाँ पर कुछ ऐसा होता है like they have evolve their different architecture and the art like और अदर आर्टिस्ट और स्कल्पचर, जहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे जैनिज्म, Buddhism और थोड़ा सा अदर के बारे में थोड़ा सा आज देखेंगे, आज का डिस्कशन रहने वाला है, ठीक है। So now come to the thing. यहाँ पर हम लोग देखते हैं, देखो एक वर्ड आया था श्रमण ट्रेडिशन। श्रमण ट्रेडिशन का मतलब क्या होता है? What do you mean by the Shraman tradition? श्रम जो वर्ड है, श्रम का मतलब होता है मेहनत करना, दैट हु स्ट्राइव्स, और लेबरर होता है ना कि श्रमिक अधिकार है हमारा, जो लेबर लॉज होते हैं, श्रमिक अधिकार के बारे में बात की जाती है। तो ये संस्कृत वर्ड है। एंड और पाली क्या थी? संस्कृत और पाली में कोई डिफरेंस नहीं था। संस्कृत का मतलब होता है एलिट क्लास और Pali like it's a language of the common man, जो हम लोग आपस में बात करते हैं। देखो संस्कृत ऐसा है, आप ऐसा मानकर चलो आज की डेट के अंदर इंग्लिश में जो लोग बात करते हैं दैट्स कॉल्ड दी संस्कृत, और जो नॉर्मल लैंग्वेज बात करते हैं वो पाली है। वहाँ पर भी ऐसा था, Sanskrit was considered as a language of elite people, और जो पाली थी वो आम जनता की लैंग्वेज थी। तो यहाँ पर इन दोनों के अंदर मतलब होता है, श्रम का मतलब होता है लेबरर या मेहनत करने वाला। The term was applied to those who wholeheartedly practice towards the enlightenment and was used for the monk. जो उन लोगों के लिए यूज किया जाता था जो लोग एनलाइटनमेंट या फिर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराते थे, और या फिर एक तरह से बात की मोंक, नॉर्मली ओवरऑल हम मोंक को बोल देते थे। Shramana tradition give the rise to the Jainism and Buddhism. क्यों? क्योंकि ये लोग जाकर आपस में बताते थे कि Buddhism में ये सब चीज़ें, you have to work for it, आप ऐसा काम करोगे then you will you will achieve your nirvana या निर्वाणा या मोक्षा या फिर कैवल्य, ये चीज़ आती है। मोक्ष जो होती है इट इज़ अल्टीमेट जो अचीवमेंट बात करते हैं कि हिंदू धर्म के अंदर according to the Hindu religion the last thing which you should the everyone should strive it is the moksha, कि मोक्ष के लिए। जैनिज्म के लिए होता है ऐसे, Buddhism के लिए होता है। Buddhism के लिए होता है निर्वाणा, और जैनिज्म के लिए होता है कैवल्य। और कुछ ऐसे नास्तिक स्कूल भी इवॉल्व हुए। नास्तिक का मतलब होता है they don't believe in authority of the god और the authority of the Vedas और अथॉरिटी ऑफ द स्क्रिप्चुरल बुक्स, जैसे चारवाक और या आजीविका सेक्ट्स हैं। ये लोग बना करते थे कि there is no god, there is no destiny, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो इसके बारे में भी अगर मौका मिलेगा तो थोड़ा सा हम बात करेंगे इसके बारे में भी। सो फिर बात करते हैं देखो मौर्यन आर्ट के बारे में। Now come to the main topic for today, it is a Mauryan art. Mauryan art को भी हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। First is court art and the second is popular art. Court art का मतलब क्या होता है? इनिशिएटिव बाय द किंग, राजशाही के द्वारा चलाए जाने वाला। और पॉपुलर आर्ट का मतलब क्या है कि जो आम जनता करती थी, like common, C O double M one common, या फिर मैंगो पीपल, आम जनता।
तो जो कोर्ट आर्ट है it is a pillar and the stupas, या फिर हम लोग कुछ और भी ले सकते हैं पैलेसेस, जो पैलेस वगैरह बनाए जाते थे। यहाँ की बात करें तो आम जनता क्या बनाएगी, स्कल्पचर, केव्स या पोट्रीज, ठीक है। तो first come to the palaces, that is की initiative taken by the state और रूलर, या तो राज्य के द्वारा या फिर राजा के द्वारा ये इनिशिएटिव किया जाता था। So first of all you must know that Mauryan was the first powerful empire in India. पहली बार एक सेंट्रलाइजिंग सिस्टम इंडिया में आया था and the capital was the Pataliputra. यहाँ पर ये बात की जाती है कुमारहरा में एक पैलेस हुआ करता था अशोका का, उसी का एग्जाम्पल दिया जाता है। सो ये Achaemenian palace of the Persepolis in Iran, वहाँ से काफ़ी इंस्पायर्ड था, सेम Architecture देखने को मिलता है। What does it meaning? That's meaning that कि जो ट्रेड हुआ करता था पर्शियन, इराक, ईरान पर अच्छा खासा होता था and we have the influence over their architecture in on the Indian architecture. Wood was the practical building material. जो लकड़ी होती थी इसको बनाना काफ़ी आसान था, it was easy to carve, easily available हुआ करती थी, क्योंकि आप सोचो ये कहाँ पर है, पाटलिपुत्रा का मतलब है पटना, बिहार वाला रीजन। तो ये ऐसा था जहाँ पर आपको ट्रीज अच्छे खासे मिल जाएंगे, deciduous monsoon evergreen forest आपको आपको देखने को मिल जाएंगे। So that time wood was easily and principal wood material, पर उसकी लिमिटेशन है, हम काफ़ी दिन तक स्टोर नहीं कर सकते हैं। वुडन जो वुड होती है एक उसकी सेल्फ लाइफ होती है, और एक रॉक है या फिर स्टोन है, जैसे सैंड स्टोन है, वो कई हजार साल तक रह सकता है, but wood can't survive over this thing for a long time period. तो यहाँ पर Megasthenes describe the palace as the one of the greatest creation of the mankind. Megasthenes क्या था? It was ambassador of the Greek, जो ग्रीक का एक राजदूत था, ग्रीक Civilization का जो इंडिया में था, उसका नाम था Megasthenes. He was ambassador in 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 Mauryan time period from the Greek. और यहाँ पर उसने अपनी बुक लिखी थी, बुक का name, the name of the book was Indica. Indica, ये नाम भी याद कर लो। तो इस बुक के अंदर उन्होंने बताया था कि जो जो कुमारहरा के अंदर जो पैलेस है, it was for the Ashoka's palace, it is the greatest creation of the mankind, कि इंसानों द्वारा बनाया गया अद्भुत एक एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर वही बताया जाता है अशोका पैलेस एट कुमारहरा, और यहाँ पर उसको बताया जाता है कि जो पैलेस था थ्री स्टोरी वुडन स्ट्रक्चर था। आज की डेट में उसका कोई एविडेंसेस हमें देखने को नहीं मिलता है, समझ सकते हैं, because wood is having the shelf life and it is far less than the in comparison of the stone. अगर हम बात करें पिलर्स, <clears throat> देखो पिलर्स का मतलब क्या होता है, there is a difference between pillars and column. लोग इसको नॉर्मल यूज़ करते हैं बट डिफरेंस है। पिलर क्या होता है, ऐसा होता है पिलर देखने में, ऐसा कुछ आर्किटेक्चरली फीचर्स नहीं होता है। कॉलम के अंदर it is always having the load. अगर इसके ऊपर आप लोड डाल देंगे बीम के थ्रू, यहाँ बीम प्रोवाइड करा देंगे, it will become the column, ठीक है। तो जो डोरिक कॉलम्स होते हैं, डोरिक पिलर नहीं होते हैं, आयनिक पिलर नहीं होता, आयनिक डॉलर होते हैं, ठीक है, कॉलम होते हैं।
So come to the thing कि पिलर्स का मतलब क्या होता है। देखो, it is a symbol of the state और टू कॉमरेट बैटल विक्ट्री। ये एक जो राज्य है उसका सिंबल हुआ करता था, या फिर उसको हम बात करें it's a commemorate battle battle victories. जब भी एक राजा या फिर उसको याद में या फिर आपने कोई वॉर जीती है उसको एक करने के लिए बना दिया जाता था। Average of the 40 feet high, और उसकी जो हाइट होती थी वो 40 फीट के आसपास रहती थी। हैव धमा इंस्क्रिप्ट। धमा का मतलब क्या था, धर्म से नहीं था। यहाँ पर एक बेसिक प्रिंसिपल हुआ करते थे अशोका के। अशोका की जो लड़ाई हुई थी कलिंगा के साथ, so during the like during the battle with Kalinga, Ashoka actually won, but he showed the bloodshed और इतने सारे लोगों की मृत्यु हुई, लोगों का डेथ हुई। Then ultimately he adopted Buddhism, और उसने फिर मना किया कि आज के बाद मैं कभी लड़ाई नहीं करूँगा। तो उसको ये सब प्रिंसिपल्स हैं। Dhamma is different from dharma. Dharma, धमा जो था अशोका का धमा बहुत ही बेसिक था, मोरालिटी के ऊपर था कि आप किसी भी एनिमल को सेक्रीफाइस नहीं करेंगे, you will not kill the animal, वहाँ पर कोई भी चोरी डकैती ये सब अलाउड नहीं होंगे स्टेट्स के अंदर, ये सब चीज़ें आती हैं। So tapering monolithic with the sculpture capital, और यहाँ पर क्या था कि यहाँ टैपरिंग ऊपर की तरफ रहता था, और हम लोग देखते हैं यहाँ पर मोनोलिथिक का मतलब है कि single stone and sculpture capital, और यहाँ पर अपने को एक कैपिटल देखने को मिलती थी। Incorporating a series of the fluted petal in the elongated shapes. Example क्या है, lion capital of Sarnath, very famous, the bull capital of the Rampurva and the lion capital of the Lauriya Nandangarh. तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। अशोका पिलर के बारे में बहुत जरूरी है ये वाला, सारनाथ लायन कैपिटल है, so it is located in at the Sarnath, इसको बोला जाता है लायन कैपिटल, और ये दिखाता है धर्म चक्र परिवर्तन इवेंट को। इसके बारे में भी शायद बात करेंगे आज वीडियो के लास्ट में। जो Buddhism के अंदर there was a five major events, तो उसमें जो आता है धर्म चक्र परिवर्तन, it was a second last, और लास्ट में तो परिनिर्वाण है ही। एनीवेज, सो ये build by the Ashoka, national emblem of Indian independent Indian. तो हमारे जो राज्य का जो एक सिंबल है, अगर आपने देखा होगा जो डॉक्यूमेंट होते हैं गवर्नमेंट या नोटिफिकेशन होती है या फिर गैजेट्स में जो कुछ भी पब्लिक्स होता है, तो वहाँ पर ये आता है। यहाँ पर चार एनिमल्स हैं, आप ही बोलेंगे एलिफेंट, सुनो तो इसको देखो पहले ये क्या होता है, लाइक स्टेप, इसको बोलेंगे स्टाइलोबेट। फिर ये आता है shaft, that's called the capital, और ये जो पार्ट होता है इसको बोलते हैं abacus, and this thing is called the animal. ये लाइन हो सकता है, एलिफेंट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ये सब चीज़ें। But for this Sarnath lion capital के अंदर it is having the four animal. यहाँ पर लाइन तो चारों साइड है, तीन नहीं है, वन टू थ्री, एक पीछे की तरफ भी देख रहा है, सो डोंट गेट कंफ्यूज की तीन ही है, पीछे वाला आपको दिखाई नहीं दे रहा है। साथ साथ यहाँ पर एनिमल भी देखने को मिलते हैं, टू एनिमल और दो एनिमल पीछे हैं, तो मतलब चार डायरेक्शन में एक एक आता है। तो यहाँ पर क्या एलिफेंट, हॉर्स, लाइन, बुल, ठीक है, ये चारों का नाम भी याद कर लेना कि कौन कौन से एनिमल इंस्क्रिप्टेड हैं। और यहाँ पर एक वर्ड आता है सत्यमेव जयते, आपने सुना होगा कि सत्य की हमेशा जीत होती है। ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि कहाँ पर लिखा हुआ है, कौन सी बुक में लिखा हुआ गया है, तो ये लिखा गया है मुंडे का उपनिषद। तो मुंडे का एक उपनिषद है, very famous Upanishad according to the Hindu tradition, वहाँ पर ये वर्णन है इस चीज़ का।
फिर अगर हम बात करें कि स्तूपास के बारे में, तो देखो स्तूपा क्या होता है। स्तूपा को बोला जाता है ब्यूरल माउंट्स, जहाँ पर जिनको जलाया जाता है, बुरी बरी किया जाता है। तो stupas were not unknown in India. तो देखा जाए तो ये कुछ ऐसा नहीं कि नहीं पता थे बिफोर द अशोका टाइम, लेकिन अगर हम बात करें during the Ashoka time it become the cult worship. उसी अशोका के टाइम पीरियड पे हम लोग देखते हैं वो कल्ट वर्शिप का एक सिंबल बन जाता है। होता क्या है, नॉर्मली नाइन स्तूपाज होते हैं जिसके अंदर आठ जो थे, आठ of them were the relics and nine were the vessels which the relics were originally disperse. मतलब क्या था, जो बुद्ध बुद्धा की जो डेथ हुई थी तो उनके जो अस्थियां थीं उनको आठ जगह पर डिवाइड किया गया था और आठ में तो उनके आठ स्तूपास बनाए गए थे और जिस वेसल के अंदर, जिस बर्तन के अंदर उनकी रखी गई थी एशेज, वहाँ पर उसका नोवा बनाया जाता है। So them over the relics and the ninth ninth over the vessel in the which the relics were originally deposited. Amongst almost eighty four thousand, मतलब समझ सकते हैं कि एट्टी फोर थाउजेंड स्तूपास बनाए जाते हैं during the Ashoka time period. यहाँ पर आपको याद रखना, core of the stupas were made of the unburnt brick. तो जो जो कोर होती थी ये वाली जो स्टार्टिंग बनाया जाता था, ये हमेशा कच्ची मिट्टियों की बनाते थे। अब इसके पीछे रीज़न कई सारे हो सकते हैं कि ऐसा क्यों बनाया जाता था। मे बी इनके पीछे रीज़न ये हो सकता है they don't want to elaborate it कि नॉर्मली है, क्योंकि जो Buddhism है, Buddhism के ऊपर एक सेपरेट चैप्टर भी आ सकता है। अगर आपको समझना है कि Buddhism की फिलोसफी क्या है तो मुझे बताइए comment section में, वहाँ पर मैं पूरा का डिस्कस करूंगा कि Buddhism क्या बात को प्रमोट करता है, उसके पॉजिटिव्स क्या हैं, उसके नेगेटिव्स क्या हैं, लोग Buddhism को क्यों बोला जाता है साइंटिफिक रिलीजन, इसके बारे में बात करेंगे। तो Buddhism जो आया था it is against the Brahminical, और जो ब्राह्मणिकल कोई चीज़ होती है, जो ब्राह्मणिकल जो कस्टम कोई भी चीज़ अगर इस किसी के अगेंस्ट खड़ी होती है, so they can't do the same thing. जैसा आप एग्जाम्पल बात करते हैं पाकिस्तान का, हम लोग हमेशा कई बार सोचते हैं कि why the Pakistan is having anti India policies, कि क्यों चेंज नहीं कर सकते हैं। एक आप, आपको मैं पॉइंट बताता हूँ, वो कभी भी हमारी पॉलिसी के हिसाब से काम नहीं कर सकते हैं वे। अब रीज़न आता है क्यों, जिस किसी कंट्री का या किसी भी इनिशिएटिव का या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का स्टार्ट ही किसी के एंटी होता है, so how can he follow that that policies और द प्रैक्टिसेस. अगर पाकिस्तान इंडिया की पॉलिसी ही फॉलो करने लगेगा तो अगला क्वेश्चन ये आएगा कि if you are having the same policies तो अलग होने की ज़रूरत क्या थी, है ना? तो इसीलिए कभी भी ऐसा वही होता है। तो in it the Buddhism it started against the Brahminical, और ब्राह्मणिकल के अंदर कल्ट वर्शिप हुआ करती थी, इलोब्रेशन वगैरह काफ़ी हुआ करता था। तो उन लोगों ने बोला कि नहीं, we are not going to do this thing. समझने के लिए काफ़ी कुछ और भी होगा, वो हम लोग देख लेंगे। दूसरा ये होता है दे वर दी मॉन्क्स, तो पहले लोग पैट्रोनाइज नहीं करते थे, तो जब इकोनॉमिकल कंडीशन ऐसी नहीं हुआ करती थी कि उसको पूरा वो करा जाए, बट बाद में किंग्स ने आके इनको पैट्रोनाइज किया and then they start spending the money on the stupas. अब एक राजा बनाएगा तो अच्छा ही बनाएगा ना, वो ऐसा ना बनाएगा चलो काम कर दिया।
So the best example of the stupas, uh, structure of the stupas in third century BC is the Bairat in the Rajasthan. यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। चलो come to thing, very important topic कि सांची स्तूपा का Architecture क्या है। देखो ये क्या है, ये आपका एलिवेशन है, आप इसको बोले फ्रंट साइड लेफ्ट राइट सब तरह से सेम होते थे, तो ऐसा कुछ नया कुछ नहीं है। यहाँ पर आप देखेंगे इट इज़ एलिवेशन और ये क्या है, ये प्लान है। ऊपर से आप देखते हैं तो इट्स बिकम दी प्लान। डिफरेंस है टॉप व्यू और प्लान में, बट अभी आप समझ लो ऊपर से देख रहे हैं इसको, ऐसा कुछ देखने को मिलता है। तो देखो Sanchi stupa in Madhya Pradesh the most famous of the Ashokan stupas. जो सांची स्तूपा है कहाँ पर है, सांची में, मध्य प्रदेश में, ये भोपाल के पास पड़ता है, तो वहाँ पर अशोका का बेस्ट माना जाता है। Piprahwa stupa in Uttarakhand is the oldest one, और सबसे पुराना जो है वो आता है पिपरवा स्तूपा। तो याद रखना कि पिपरवा और सांची स्तूपा में डिफरेंस क्या है, तो यहाँ पर ये चीज़ निकल कर आती है। देखो दिस इज़ दी एंट्रेंस, आप यहाँ से एंटर कर सकते हो, यहाँ से कर सकते हो, यहाँ से कर सकते हो, यहाँ से कर सकते हो। सो ये होते हैं एंट्रेंस गेटवेज, इसको बोलते हैं आर्टिस्टिक एंट्रेंस या आर्टिस्टिक गेटवे। इनको बोला जाता है तोरान्स, T O R A N S. तो यहाँ पर देखेंगे वेस्ट तोरान, ईस्ट तोरान, ये हो जाएगा ईस्ट वेस्ट, ये ये साउथ तोरान्स हो गया ना, साउथ तोरान्स, और उधर की तरफ चला जाएगा नॉर्थ तोरान। तो चार एंट्रीज होती थी, ठीक है। फिर हम बात करते हैं जो सर्कुलर वाला पार्ट है, इसको बोला जाता था अंडा, ए एन डी ए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, आई थिंक यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ नहीं है, यस यहाँ पर लिखा ए एन डी ए है ना, तो ये आ जाएगा ए एन डी ए। तो ये अंडा होता है। जो ये एक थोड़ा सा जो एक फीचर बना हुआ था लाइक थ्री डी होता है इस तरीके से, इसको बोला जाता है हर्मिका। हर्मिका, और उसके ऊपर आते हैं ये, यहाँ पर बोलते हैं यस्ती, और ये आता छत्रत। छत्र में तीन आती है, वन टू थ्री, ये तीन दिखाती हैं जो त्रिपिताकाज हैं, जैसे विनय पिता का, सूत पिता का, अभिधा अभिधामा पिता का, जैसे हमारे महाभारत या फिर रामायण है, ऐसे बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं। सेम चीज जो Buddhism है, there are three pitaks, like Sutta Pitaka, Vinaya Pitaka, Abhidhamma Pitaka. तो इन तीनों को ये चीज़ दर्शाता है। जो ये वाला तोरण हो गया, जो ये वाला स्तंभ आ गया, यहाँ पर तो स्तंभ आएगा ही, है ना, स्तूप डोम या फिर अंडा, इसको बोला जाता है। अगर हम थोड़ा सा और देखना चाहें तो यहाँ पर छतरस हो गया, हर्मिका हो गया, अंडा हो गया, ये मेदी। यहाँ पर जो आप ऊपर जैसे यहाँ पर एंट्री करेंगे तो you will come to this thing. तो जो ये वाला पार्ट है इसको बोला जाता है मेदी, और मेदी के अंदर यक्ष यक्षिणी के स्कल्पचर बने होते हैं, ठीक है। अगर आपको देखना है कैसा तो गूगल पर जाओ, एक बार सर्च कर लो, दिख जाएगा आपको ईजीली, थोड़ी मेहनत खुद भी करोगे आप। तो अगर हम बात करें during the early phase of Buddhism, Buddha is depicted symbolically through footprint, stupas, lotus throne, chakras. देखो जो ब्राह्मणिकल सोसाइटी थी ना, वहाँ पर क्या था कि मूर्ति पूजा हो स्टार्ट हो गया, सोसाइटी बिकम वेरी रिजिड कि नहीं मोक्षा सिर्फ ब्राह्मण क्षत्रिय को ही मिलेगा। तो Buddhism ने ये बोला कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, जो चीज़ ब्राह्मणिकल में जो निगेटिव हो चुकी थी लेटर वैदिक पीरियड के अंदर, Buddhism ने उन सब चीज़ों को ठीक करा। जैसा बोलते थे कि there will be no cult practices, हम किसी भगवान को नहीं मानते हैं, हाँ उनके जो चरण होंगे या उनके स्तूपाज होंगे, लोटस स्टोन या चक्र, उनको हम वो करेंगे, सिम्बोलिक सिम्बोलिकली उनको प्रे किया जाता था। Narrative become the part of the Buddhist tradition. Narrative मतलब किसी को नरेट करना, समझाना। लोगों के पास घूम घूम कर जाते थे, एक मोंक होता था, किसी गांव में जाते थे तो वहाँ पर वो बुला कर मीटिंग करते थे कि देखो हमारा जो रिलीजन है उसमें ये करना चाहिए, you are having the problem, और ये सब चीज़ें। जैसे फोर नोबल ट्रूथ दिए थे Buddhism ने, जो चार नोबल ट्रूथ हैं जो सत्य हैं, अगर आप उसको आज उसको थोड़ा पढ़ेंगे डिटेल के अंदर, देन यू विल रियलाइज कि बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं। और हम लोग अगर Buddhism को सही समझ जाते हैं, देखो मैं किसी को प्रीच नहीं कर रहा हूँ इन द Buddhism, मेरा काम है बताना, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी Buddhism की जो फिलोसफी है one of the scientific philosophy है। तो उनके चार, there are four noble truth की the world is suffer, world is full of suffering. तो बताया जाता है कि जो दुनिया है उसके अंदर सफरिंग का ही संसार है, फुल ऑफ सफरिंग होगी। तो सेकंड नोबल ट्रूथ बोल, बोला जाता है कि the reason of this suffering is your lust. Desire बोलते हैं, बट आई विल सजेस्ट कि डिजायर थोड़ा पॉजिटिव वर्ड है कि मेरी एम्बिशंस हैं, it's a very good thing. आप एक अच्छा कॉलेज लेना चाहते हो, it's your desire, it's your ambition. Lust should be the right word. तीसरा रीजन, तीसरा नोबल ट्रूथ आता है कि if you eliminate the lust then your life will become happy. तो दुनिया जो है, जो संसार है, वो दुखों से भरी हुई है, और दुखों का रीज़न क्या है? आपकी लस्ट है, आपकी महत्वाकांक्षाएं हैं। अगर आप अपनी महत्वाकांक्षाओं को ख़त्म कर दोगे तो आपकी लाइफ से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। और चौथा नोबल ट्रूथ ये बोला जाता है कि अब नेक्स्ट क्वेश्चन यही तो आएगा कि अच्छा ख़त्म कैसे करना है अपने लस्ट को, महत्वाकांक्षाएं को, तो उसके लिए आपको दिया जाता है एट, एट फोल्ड मार्ग, अष्टांग मार्ग। जैसा आप क्या करना है वो पढ़ लेना। अगर आप मुझे बताओगे तो मैं Buddhism के ऊपर एक अच्छी खासी एक वीडियो आपको बताकर दे दूंगा, जिसके अंदर हम लोग एक डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। तो event from the life of the Buddha, the Jataka से स्टोरीज आती हैं, were depicted on the railings and the torans of the stupa. अब उन्होंने देखा था कि टोरेंस है या मेदी है, वहाँ पर स्कल्पचर बनाए जाते हैं, तो स्कल्पचर किसके बनाएंगे? वो होते हैं बुद्धा की लाइफ स्टोरीज के बारे में, बुद्धा जी जन्म ले रहे हैं, वो प्रीच कर रहे हैं, जताका स्टोरीज के बारे में बताते थे। Event from the life of the Buddha became an important theme in all the Buddhist monuments. और धीमे धीमे क्या होता है कि जो बुद्धिस्ट की जो लाइफ में, बुद्धा की लाइफ में कि उन्होंने क्या क्या फील हुआ, कैसे उन्होंने चेंज किया, how he contributed to society, यही पार्ट बन गया, बन जाता है। It is become very important part in this thing. Jataka stories also become equally important for the sculpture decoration, और ये चीज़ भी डेकोरेशन में भी काफ़ी काम आने लगी। यहाँ पर हम बात करें तो फाइव मेजर इवेंट्स होते हैं बुद्धा की लाइफ में। बर्थ, रिनाउंसिएशन, छोड़ के चले जाते हैं दुनिया को, एनलाइटनमेंट जब उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है, धर्मचक्र परिवर्तन जब वहाँ पर नया रिलीजन स्टार्ट करते हैं, और महापरिनिर्वाण जब उनकी डेथ हो जाती है। तो अगेन इसको जल्दी कवर अप करने का फ़ायदा नहीं है, बट हम लोग इसको करेंगे। आ, तो Next thing is called popular art. Popular art के अंदर दूसरी चीज़ होती है initiative taken by the individual effort, लेकिन इसको हम लोग कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आ, नहीं कर सकते हैं, ज़्यादा लंबा नहीं है। तो first establishment of the rock cut architecture, और यहाँ पर क्या होता है, रॉक कट Architecture का स्टार्ट हो जाता है। रॉक कट का मतलब सिंपल है, एक रॉक है, आप उसको काटना स्टार्ट कर दोगे, यहाँ स्पेस बनाना स्टार्ट कर दोगे, तो यहाँ पर आप रह सकते हो या फिर कुछ भी। तो that's called the rock cut architecture used as a viharas mainly. मतलब नॉर्मली जो बुद्धिस्ट केव्स हैं वो दो पार्ट में डिवाइड की जा सकती हैं, चैत्याज विहारास, चैत्याज जहाँ पर आप प्रे करते हैं, विहारास जहाँ पर आप रहते हैं। तो नॉर्मली जो होती है रॉकट आर, जो पेंट, जो रॉकट Architecture है, it is for the viharas. जैसे एग्जांपल आता है बारबर केव्स और नागार्जुनी केव्स, कहाँ पर है? बिहार में, लोमश ऋषि केव्स के अंदर बात की जाती है। The facade of the Lomash Rishi caves is decorated with the semi circular chaityas are in the entrance. और हमें क्या देखने को मिलता है, जो लोमश ऋषि केव्स हैं उसका जो एंट्रेंस है, जैसा आप देखो ये यहाँ से क्या है, ये प्लान है, ऊपर से देख रहे हो तो यहाँ पर, यहाँ पर ये है, और यहाँ पर, यहाँ से आप एंट्री करते हो इस वाले पार्ट से। और जो ये है, दिस इज द एलिवेशन, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको एक आर्टिस्टिक गेटवे देखने को मिलेगा, decorated with the semi circular chaitya. तो यहाँ पर सेमी सर्कुलर चैत्यास देखने को मिलेगा, आप यहाँ से एंट्री करते हो। Entrance is located on the side wall of the hall, तो जो एंट्रेंस है जो वॉल के साइड में है। Caves were patronise by the Ashoka for the Ajivika sect, तो इन्होंने आजीविका एक सेक्ट हुआ करता था, सब बुद्धिस्ट है, जैनिज्म है, ऐसे ही उनको गिफ्ट किया था। यहाँ पर टू मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या है, पॉलिश इनसाइड द केव, जो इनसाइड जो पॉलिश है वो काफ़ी अच्छी की गई है अंदर की तरफ से, और डेकोरेटेड गेटवेज यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। फोटोज देख लेते हैं, तो यहाँ पर आप इसकी एंट्रीज देखेंगे, जो रियल एंट्री है, यहाँ पर इसका आइसोमेट्रिक व्यू है, यहाँ से एंट्री करते हैं, और जैसे ही आपने एंट्री करी इधर की तरफ देखते हैं साइड खड़े होकर, तो आपको ये दिखाई देगा, और अगर आप उस साइड से इधर की तरफ देखते हैं तो आपको ये चीज़ दिखाई देगी, लोमश ऋषि केव्स। फिर आता है स्कल्पचर, तो स्कल्पचर भी by the individual efforts patronise by the local governor. तो कुछ लोग जो लोकल रूलर्स होते थे, जो एक तो मेन किंग हो गया, उसके जो छोटे छोटे प्रोविंसेस हैं वहाँ पर एक मेन बंदा रहता था, वो भी काफ़ी इनको पैट्रोनाइज करते थे, पैसे देते थे, सपोर्ट करते थे। Large statues of the Yakshan Yakshini are found in the many place like Patna, Vidisha, Mathura. Yakshan Yakshini are related to all the three religion. अब हम बात करें यक्ष यक्षिणी क्या है, तो यक्ष यक्षिणी क्या है, ऐसे हुआ करते थे स्कल्पचर, एक तरह से एक मैथोलॉजिकल एक फिगर है। तो ये ऐसा Buddhism से ही रिलेटेड नहीं है, ये जैनिज्म से भी और हिंदुज्म में भी देखने को मिलता है, खासकर संगम लिटरेचर के अंदर। स्टैंडिंग पोजीशन मोस्टली, तो अगर हम देखेंगे इंडियन जो थे वो नॉर्मली खड़े हुए की पोजीशन में ही रहते थे, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। पॉलिश सरफेस डिस्टिंग्विश फीचर, और यहाँ पर इतनी अच्छी तरह से पॉलिश की जाती थी, आप देख रहे हैं शाइनिंग वगैरह यहाँ पर, यहाँ पर पूरी शाइनिंग आ रही है। सो लाइव एग्जाम्पल क्या था, life size standing image of the Yakshini Didarganj. तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इनकी जो हाइट है फाइव फीट के आसपास रही होगी ऑफकोर्स।
तो यहाँ पर five feet something, five feet five inches, तो यहाँ पर लाइफ स्केल आपको देखने को मिल जाएगा। लास्ट टॉपिक है पोट्री। तो यहाँ पर इसको बोला जाता है N B P W, north black polished ware, mainly made by the finely levigated alluvial clay. मतलब एलुवियल का मतलब होता है कि सेडिमेंट्री टाइप की क्ले होती थी, जैसा आपको पंजाब में मिल जाएगी, हरियाणा में, यूपी, जहाँ पर एग्रीकल्चर होता है वहाँ पर आपको एलुवियल सॉइल मिल जाएगी। एलुवियल का मतलब क्या होता है कि ये हिल्स है, यहाँ से इसकी यूथेज होती है, रिवर की यूथेज होती है, तो उसमें काइनेटिक एनर्जी होती है, तो स्टोन को काट सकती है। फिर यहाँ पर उसको बोलते हैं मैच्योर स्टेज, और यहाँ पर जाकर बोलते हैं सिनाइल, तो यहाँ पर डिपोजिशन स्टार्ट हो जाता है, इसको बोलते हैं एलुवियल सॉइल। हर साल फर्टिलिटी बढ़ती रहती है क्योंकि जो नई सॉइल आती रहती है, इसलिए आप देखेंगे जो पंजाब, हरियाणा, यूपी, बिहार वाला रीजन है, इट इज़ अलुवियल सॉइल, और यहाँ पर एग्रीकल्चर फर्टिलिटी बहुत ज़्यादा पाई जाती है, प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है। Large use for the dishes and the small bowls, तो यहाँ पर आप देखेंगे डिश और द स्मॉल बाउल को देखा जाता है। Black paint and highly lustrous finish, तो यहाँ पर देखना काला रंग का पेंट किया गया है और काफ़ी फिनिश अच्छी है। Main concentration of this pottery in the Uttar Pradesh and the Bihar through occasional sherds of the pottery was found evenly in Taxila. तो यहाँ पर तक्षशिला में देखने को मिलता है, लेकिन the main reason was the UP and Bihar वाला reason. So this is the end of the video. अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें सेशन, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले अगला वीडियो बनाने के लिए। नेक्स्ट वीडियो रहेगा पोस्ट मॉडर्न आर्ट के ऊपर, उसके बाद देखेंगे संगम लिटरेचर, संगम आर्ट के ऊपर, फिर, अ, मेडिवल पीरियड, मुगल और दिल्ली सल्तनत वाला जो टाइम पीरियड हम लोग देखेंगे। हमारे Crash Course हैं, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप Crash Course ज्वाइन कर सकते हैं। लास्ट बैच है मोस्ट प्रॉब्ली, क्योंकि उसके बाद हम लोग को अपना वेबसाइट अपग्रेड करानी है और आपका एग्जाम भी है, तो अभी लास्ट मौका है। If you want to join our batches तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं nine two five zero eight zero nine zero and five zero. So thanks for joining and ध्यान रखिए अपना। See you again.